So welcome to the channel JP Institute. तो हम लोग अभी नेक्स्ट टॉपिक देखने जा रहे हैं of turbo machines, that is force exerted by a jet on a moving plate. Force जब एग्जर्टेड का मतलब फोर्स, हम लोग को फोर्स फाइंड करना है जब प्लेट मूव हो रहा है। हम लोग ने पिछला केस क्या देखा कि प्लेट वहाँ पे स्टेशनरी थी, इस केस में प्लेट मूव होगी। तो as you can see in the figure, figure में देख सकते हैं कि यहाँ पे नोज़ल है। नोज़ल का काम क्या होता है कि to increase the pressure and the velocity of a jet, मतलब प्रेशर और वेलोसिटी जेट का इंक्रीज करने के लिए। ये जेट है, जब वो इस Moving Plate को स्ट्राइक करेगी या टक्कर देगी थोड़क्यात, मतलब इसमें सब इजी भाषा में, तो तो इसको स्ट्राइक करने के बाद ये थोड़ा सा मूव होगी आगे की तरफ। तो ये मैं डॉटेड लाइन में मैं रिप्रेजेंट किया हूँ कि जब मूव होने के बाद जो इसका फोर्स रहेगा जे, जेट का, वो वी पहले होगा, बाद में स्ट्राइक होने के बाद वो ऊपर जाएगा ऐसा ऐसा कुछ टाइम के बाद। तो उसका जो डिफरेंस है जहाँ पे मतलब वी और यू, इसमें वी क्या बोला है कि वेलोसिटी ऑफ जेट, जेट का वेलोसिटी हम लोग वी से रिप्रेजेंट किए हैं, और जो प्लेट मूव होगा तो उसका वेलोसिटी यू होगा, u. As you can see in this terms and terms that is v is velocity of jet और एब्सोल्यूट वेलोसिटी हम लोग बोलते हैं। U हम लोग बोलते हैं velocity of moving plate in the x direction. U मतलब जो velocity of a moving plate, मतलब जो प्लेट मूव होगा आगे की तरफ तो उसका जो वेलोसिटी होगा वो हम लोग यू से रिप्रेजेंट करते हैं। और इन दोनों का जो डिफरेंस रहता है हम लोग उसको बोलते हैं रिलेटिव वेलोसिटी। इन दोनों का जब हम लोग डिफरेंस निकालेंगे तो हम लोग को मिलेगा क्या, रिलेटिव वेलोसिटी। तो हम लोग v माइनस यू को हम लोग क्या टर्म से डिनोट करते हैं, relative velocity of a jet with which it will strike a moving plate. जब स्ट्राइक होने के बाद और स्ट्राइक होते टाइम जो उनका दोनों का डिफरेंस होगा फोर्स का, तो उसको हम लोग बोलते हैं वेलोसिटी का, सॉरी, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, रिलेटिव वेलोसिटी। आप डायग्राम से पहले देख सकते हैं कि जेट वो एक्स डायरेक्शन में ही मूव हो रहा है और प्लेट भी एक्स डायरेक्शन में ही मूव हो रहा है, इस डायरेक्शन में ही दोनों मूव हो रहे हैं, आप देख सकते हो वैसे तो। तो नीचे का टर्म हम लोग कुछ डेरिवेशन देखने जा रहे हैं, तो ध्यान से वीडियो देखिए देखिए। हाँ, तो force on x direction, force हम लोग पता है कि एक्स डायरेक्शन में फोर्स यहाँ पे प्लेट मूव होगा और जेट मूव होगा। हाँ, तो हम लोग इसको एफ एक्स नाम देंगे, एफ एक्स, एक्स डायरेक्शन में मूव हो रहा है ना इसलिए। तो हम लोग को पता है फोर्स का पहले फॉर्मूला क्या हम लोग ने बचपन में पढ़ा है in physics, that is mass into acceleration, mass into acceleration. और हम लोग एक्सेलरेशन को हम लोग इस टीम से भी लिख सकते हैं D V by D T. तो F is F x is equals to M into D V by D T. और आपको पता है कि डी वी दो टाइप में फोर्स डिस्ट्रीब्यूट होगा, एक प्लेट का फोर्स और एक जेट का फोर्स, वेलोसिटी, सॉरी।
F x equals to M into V one x minus V two x divide by T two minus T one. V one x क्या होगा, जो वी वन एक्स हो क्या होगा कि वो जो, अ, प्लेट जहाँ पे जब स्ट्राइक करेगा यहाँ से, तो उसका जो पहला फोर्स होगा वो वी वन होगा, वी वन एक्स होगा, क्योंकि एक्स डायरेक्शन में फोर्स हो रहा है। तो अगर इसके आगे, अ, फ्लूइड थोड़ी फ्लो होने वाला है, इसके मतलब बीच में से होकर थोड़ी जाएगा, तो V two, V two x उसका फोर्स होगा। पहले प-, पहले पता लगा देते हैं कि क्या होता क्या है नेमकी। हम्म, इन सिंपल वे मतलब वी वन एक्स जो है, जो पहले स्ट्राइक होने वाला है प्लेट पे, तो उसको हम लोग बोलेंगे वी वन एक्स, और वी टू एक्स मतलब जो स्ट्राइक होने के बाद जो फोर वेलोसिटी रहेगा वो वी टू एक्स होगा। और, अ, विथ रिस्पेक्ट टू टाइम तो हम लोग T two minus T one उसको रिप्रेजेंट करेंगे। तो हम लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि M V one x minus M V two x divide by T two minus T x. M यहाँ पे अंदर मल्टीप्लाई हो गया इसकी वजह से, तो ये टर्म मिला हम लोग को। तो हम लोग अभी नेक्स्ट पेज देखने वाले हैं, जस्ट अ सेकेंड। हम्म, हम लोग ने पिछली वीडियो में ही देखा था कि मोमेंटम होता क्या है। Momentum is nothing but M into velocity, mass into velocity, mass into velocity. अभी हम लोग ने देखा एफ एक्स का फॉर्मूला कि M divide by time taken, जहाँ पे डी टी था और T two minus T one था। आप पिछले, अ, अ, स्किप करके देख सकते हैं कि कौन सा टर्म थे, और into V one x minus V two x. और ये एम बाई टाइम टेकन क्या होता है, मास अपॉन टाइम क्या होता है, मास फ्लो रेट होता है, mass flow rate which is we can represented by Q. Q से हम लोग इसको रिप्रेजेंट करते हैं, और यह तो एम डॉट, इन दोनों टर्म से हम लोग इसको रिप्रेजेंट करते हैं। तो mass flow rate of a jet moving with a, uh, which it strikes the moving plate, उसका फ्लो रेट जो रहता है ना, हम लोग उसको रिप्रेजेंट करते हैं मास पर यूनिट टाइम से। और V one x minus V two x वैसे ही फर्दर टर्म हम लोग ने लिखा। आप पहले देख सकते हैं कि मास फ्लो रेट का यूनिट क्या होता है, के जी पर सेकेंड्स, के जी पर सेकेंड्स। और, अ, इसमें से जो वी टू एक्स है वो जीरो होने वाला है। क्यों? कि जब प्लेट इस पे हम स्ट्राइक करेगी तो इसके अंदर होके तो नहीं जाएगी ना आगे का फोर्स। वी टू एक्स हम लोग क्या बोलते थे कि, अ, वी वन एक्स पहले समझ लेते क्या होता है कि वी वन एक्स इसको हम लोग स्ट्राइक करेंगे ऐसे, और वी, अ, वी टू एक्स मतलब क्या, इसके अंदर होने के बाद जो बाहर का फोर्स रहता है इसको हम लोग वी टू एक्स बोलते हैं। पर ये होने नहीं वाला है क्योंकि, अ, प्लेट हमारी स्मूथ नहीं है, प्लेट मूव हो रही है, इसलिए वी टू एक्स जो होगा वो ज़ीरो होगा अपने इस केस में। तो हम लोग इस बार एक, एक ही का यूनिट लेंगे, that is metre per second. Velocity का, अ, यूनिट क्या होता है, मीटर पर सेकेंड। हम्म, तो इसलिए ये टर्म ने हम लोग ने इस, अ, वी टू एक्स को हम लोग ने ज़ीरो माना है, as you can see, uh, in the derivation. तो एफ एक्स जो होगा rho into Q into V one x minus zero. Hmm, rho कैसे आया कि हम, हम लोग को पहले क्या चाहिए, के जी पर सेकेंड इंटू मीटर पर सेकेंड चाहिए ना। हम्म, तो रो पता है मेरे को यूनिट क्या होता है, के जी पर मीटर क्यूब होता है, के जी पर मीटर क्यूब। और, अ, <clears throat> फ्लो रेट का यूनिट होता है मीटर क्यूब पर सेकेंड्स। तो मीटर क्यूब को कैंसिल करने के लिए हम लोग मीटर क्यूब मीटर क्यूब यहाँ से कैंसिल हो गया, हम्म, तो बचा क्या मीटर पर सेकेंड, जो ये लास्ट यूनिट बचा मीटर पर सेकेंड और केजी पर सेकेंड, तो हम लोग को ये, ये टर्म मिल गया एफ एक्स के लिए। हम लोग को यही चाहिए था, हम लोग को वो मिल गया। अगर आपको समझ में आ, नहीं आ रहा होगा तो आप वीडियो, अ, वापस देखिए, तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि, अ, ये कैसे डेरिवेशन आ रहा है। Okay, F X, F X, और हम लोग आगे का भी टर्म्स देने वाले हैं कि कैसे होगा। अब, अ, पहले जान लेते हैं फ्लो रेट होता क्या है। Flow rate is nothing but area into velocity. Flow rate का फॉर्मूला क्या होता है, एरिया इंटू वेलोसिटी। हम्म, तो जो जेट का जो एरिया है उसका, उसका डायमीटर डी है और उसका एरिया भी है और उसका वेलोसिटी भी वी माइनस यू है, क्योंकि हम लोगों ने पहले ही देखा कि जब स्ट्राइक होने के बाद प्लेट भी मूव होगा और जेट भी मूव होगा, बराबर। कुछ ऐसे टर्म देखे थे आप लोगों ने, वी माइनस यू ऊपर, ये वी माइनस यू नीचे। हम्म, तो वी और यू, वी हम लोग ने क्या पता चला कि velocity of jet, u is nothing but velocity of, of, uh, plate, <clears throat> जो प्लेट मूव हो रहा है उसका वेलोसिटी। तो हम लोग उसको, अ, तो हम लोग इस टर्म में इसको कैसे लिख सकते हैं फ्लो रेट को, तो रो इंटू, हम लोगों ने फ्लो रेट की जगह यहाँ पे लिखा ए एरिया, हम लोग ने ए से रिप्रेजेंट किया, हम लोग ने अभी टर्म्स में देखा था वैसे तो, हम्म, ए से, और जो वेलोसिटी होगा वो, वो is nothing but relative velocity होगा of that, uh, particular moving plate. उन दोनों का जो डिफरेंस होगा ना, वो हम लोग को वो वेलोसिटी चाहिए for calculating mass flow rate. Okay, hmm, और similarly for that V one x भी वही होगा, क्योंकि, अ, वो प्लेट भी मूव हो रहा है और जेट के साथ in x direction, that's why. तो जो हम लोग, अ, ये टर्म इसे, इसके बाद ये टर्म आ जाएगा, that is F x is equals to rho into A into V minus U in bracket V minus U minus zero. Zero पता है आपने कहाँ से आया, हम्म? तो, अ, एफ एक्स, तो हम लोग इसको रीअरेंज करेंगे अच्छे से, that is F x is equals to rho into A V minus U the whole square. ये V minus U, V minus U multiply होगा तो V minus U the whole square मन-, अम, अंदर आ जाएंगे। सो, अ, <clears throat> आगे का टर्म देखने वाले हम लोग। तो हम लोग को finally F x, uh, force exerted by a jet on a, um, moving plate, तो उसका हम लोग को फ-, इन एक्स डायरेक्शन, तो उसका हम लोग को फॉर्मूला मिल गया है, that is F x equals to rho into A V minus U square. तो हम लोग, हम लोग पहले मैंने बताया था कि अगर फोर, अ, प्लेट स्टेशनरी रह-, रहेगा तो, अ, उसमें कुछ वर्क डन प्रोड्यूस होता नहीं है, बट इस केस में जो प्लेट है वो भी मूव हो रहा है जेट के साथ, तो इसमें हम लोग वर्क डन का फिनोमेना आएगा। तो वो हम लोग पहले देख लेते हैं वर्क डन कैसे, फार्मूला क्या है उसका, कि work done on a plate by a jet. हम्म, जो वर्क डन आने वाला है जेट पे उसका फार्मूला है rho into A V minus U, U minus U the whole square into U. ये वर्क डन का फार्मूला है, हम्म, ऑफ ए, अ, स्ट्रेट और, अ, straight Moving Plate. Moving Plate के लिए जो, जो वर्टिकल प्लेट है वो जो मूव हो रहा है तो उसका वर्क डन का फॉर्मूला ये होगा पर सेकेंड में। हम्म, और तो इसका यूनिट क्या होगा, वैट। तो ये फॉर्मूला ध्यान में रख लीजिए, अ, क्योंकि, अ, अ, मेन, मेनली बहुत modes of derivation comes from this topic, बहुत सारे डेरिवेशन इस टॉपिक से ही आते हैं। सो, अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो, अम, Like कीजिए, Share कीजिए, Subscribe कीजिए और, अ, comments down below for, for the reaction. Thank you so much for watching the video. Thank you.